जय हिंद साथियों, मेरा नाम है Akash maurya और आप सभी लोग का आपके अपने channel all QP study पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आईटीबीपी में आप लोगों के लिए एक और न्यू रिक्रूटमेंट आ चुकी है। जी हाँ दोस्तों, आप लोगों को एएसआई फार्मासिस्ट के पदों पर नई भर्ती आई हुई, जिसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। बात करें इसके लास्ट डेट की, तो अप्लाई का लास्ट डेट जो रखा गया है वो 23 नवंबर 2022 रखा गया है। तो आज की वीडियो में आप लोगों को इस भर्ती से रिलेटेड संपूर्ण जानकारी देने वाला हूँ। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक जरूर देखते रहना। वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मैं लेकर चलता हूँ नोटिफिकेशन पर और वहीं से सारी जानकारी दे देता हूँ। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, मैं नोटिफिकेशन पर आ चुका हूँ। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं आईटीबीपी का यहाँ पर फुल फॉर्म दिया हुआ है। यहाँ पर ministry of home affairs government of India दिया गया है। Recruitment to the post of assistant sub inspector pharmacist 2022 यहाँ पर दिया गया है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है। और यहाँ पर वेतन की अगर मैं बात करूँ तो वेतन भी आप लोगों को लेवल फाइव के अकॉर्डिंग उनतीस हज़ार दो सौ रुपये से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ रुपये तक आप लोगों को वेतन मिलेगा। यहाँ पर यूआर के लिए यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट जो है बारह पोस्ट है, ईडब्ल्यूएस वालों के लिए दो पोस्ट है, ओबीसी के लिए छः पोस्ट है, एससी के लिए तीन पोस्ट है और एसटी के लिए एक पोस्ट पर टोटल यहाँ पर चौबीस पोस्ट पर आप लोगों की वैकेंसी निकाली गई है। काफ़ी अच्छी वैकेंसी है आप लोगों की फार्मासिस्ट की। एप्लीकेशन फीस की बात करूँ तो एप्लीकेशन फीस सौ रुपये आप लोगों के लग रहे हैं, ठीक है। वहीं आप लोगों को देख सकते हैं E ex serviceman candidate belong to schedule caste SC and जो है शेड्यूल्ड ट्रिबल एसटी जो है कैटेगरी से यहाँ पर आप लोग आते हैं तो आप लोगों का फीस जो है जो है एक्सपेक्टेड फॉर फीमेल इनके लिए जो है यहाँ पर बताया गया हुआ है, ठीक है। और वहीं मैं बात करूँ दस percent vacancy of ASI और रिजर्व ई एक्स सर्विसमैन के लिए रहने वाला है, ठीक है। बात कर लेते हैं एज की, ठीक है। तो एज क्वालिफिकेशन में आप लोगों से सिंपली जो है बीस वर्ष से आप लोग अट्ठाईस वर्ष हैं तो आप लोग जो है अप्लाई कर सकते हैं। Upper age limit relaxation for S C S T O B C E ex serviceman government rule को अकॉर्डिंग आप लोगों को जो है छूट मिल जाएगा। वहीं क्वालिफिकेशन की अगर मैं बात करूँ तो क्वालिफिकेशन में आप लोगों से बारहवीं पास मांगा गया है, जिनमें आप लोगों का physics, chemistry and biology as subject होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप लोगों का दूसरे नंबर पर आता है डिप्लोमा रहना चाहिए आप लोगों के पास इन फार्मासिस्ट में आप लोगों का जो है, ठीक है। इसके अलावा आप लोगों का रजिस्टर्ड एज जो है फार्मासिस्ट अंडर द जो है फार्मेसी एक्ट उन्नीस सौ अट्ठासी तरह जो है रजिस्टर्ड होना चाहिए। जो आप लोगों के जो इंस्टीट्यूट जिस भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट से आप लोगों ने किया हुआ डिप्लोमा है, ठीक है, वो रजिस्टर्ड होना चाहिए, ठीक है। तो यदि आप लोगों के पास ये क्वालिफिकेशन है तो आप लोग जो है इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन अप्लाई आप लोगों को कब से स्टार्ट होगा मैं आप लोगों को वो भी दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ऑनलाइन अप्लाई डेट जो है पच्चीस अक्टूबर से आप लोगों का ऑनलाइन अप्लाई स्टार्ट हो जाएगा और तेईस नवंबर तक आप लोगों का ऑनलाइन अप्लाई का लास्ट डेट रखा गया, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को इस वैकेंसी से जो रिलेटेड संपूर्ण इन्फॉर्मेशन मिल चुकी है। कोई भी आप लोगों का सवाल है तो आप लोग कमेंट करके पूछ लीजिएगा, ठीक है। उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को यह जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना तथा इसी प्रकार से नॉलेजेबल वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि मैं ऐसे ही आप लोगों के लिए अच्छी अच्छी वैकेंसी से रिलेटेड जानकारी लेकर आता रहता हूँ। तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना। मैं मिलता हूँ फिर से नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय।